हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो जो है वो है management account semester पाँच वाले बच्चों के लिए, जिनका bcom ऑनर्स के अंदर ऑप्शन के में अंदर सब्जेक्ट मिलता है ये। तो ये है सर, क्योंकि बाकी बच्चे इसको देख के कहीं ना कहीं अपना लगता है कि टाइम हमारा ज़्यादा चला जाता है, बाद में पता चलता है, इसलिए पहले बता दूं। BCom programme sorry BCom semester पाँच पुराने कोर्स वाले बच्चे ऑनर्स के लिए। सर आपका जो management account है उसको कैसे पढ़ना चाहिए वो चीजें मैं एक बार सोच रहा था कि एक्सप्लेन कर देते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे भी वीडियो आनी चालू हो गई है, आपने देखा होगा। चलिए साहब, सर सबसे पहले अगर हम चैप्टर की बात करें तो चैप्टर आपको जो पहले करना चाहिए, मैं यूनिट वगैरह छोड़ देता हूं कि क्या यूनिट है, कैसे आएगा, नहीं आएगा, आपको क्या चैप्टर पढ़ना चाहिए। टोटल पांच छह चैप्टर ही है, सिलेबस बड़ा छोटा है। आपको करना है प्रॉफिट रेशो सबसे पहले, और यूट्यूब पे इसी चैप्टर का वीडियो डालना चालू कर दिया है, पहले नंबर पे वन। दूसरे पे फिर करना है आपको marginal cost and absorption costing. Sir इन पे क्वेश्चन सेपरेट सेपरेट आते ही आते हैं इन चैप्टर्स पे। इसके बाद सर आपको करना है बजटिंग। बजटिंग बड़ा चैप्टर है, इसके अंदर काफी सारे पॉइंट्स है, सभी को ध्यान में रख के करिएगा। उसके बाद आपको उठाना है डिसीजन मेकिंग। इसके बाद आपको पिक करना है डिसीजन मेकिंग, थोड़ा सा ये लॉजिकल चैप्टर है। इसके बाद आपको करना है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, सबसे बड़ा चैप्टर, सबसे टिपिकल चैप्टर माना जाता है स्टैंडर्ड, लेकिन है नहीं, वो अलग बात है, बच्चे मान लेते हैं। लास्ट आप छोटा सा चैप्टर है, ये एक घंटे का चैप्टर है, दो तीन इलस्ट्रेशन, रेलेवेंट कॉस्टिंग और कुछ कंट्रोल रेशो वगैरह भी है। तो ये हमारा पूरा का पूरा सिलेबस है। यूनिट वाइज रिवाइज करोगे तो इसका यूनिट अलग है, इसका यूनिट अलग है, कैपिटल बजटिंग का यूनिट अलग है, डिसीजन मेकिंग सब अपने आप में यूनिट है। तो सिलेबस सर बहुत छोटा है। अभी हमारे पास यूट्यूब पे मैंने ये वाला चैप्टर डालना चालू किया है, अब डेली बेसिस पे डाल रहा हूं, ऐसा नहीं है कि एक दिन में डाल रहा हूं, कन्वर्ट पे लगा के फिर डेली बेसिस पे डल रहे हैं।
अब इसके अंदर जो हमारे कोर्स के अंदर है, कोर्स के अंदर हमने पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट कर दिया है, जिसमें मुझे स्टैंडर्ड कॉस्टिंग दोबारा कराना है और एक डिसीजन मेकिंग दोबारा कराना है। बच्चे कह रहे हैं सर थोड़ा सा हमें टफ लग रहा है तो कुछ इजी तरीके से करा दो, तो ये मैं दोबारा रिवीजन में या जो भी वीडियो कह लो वो पूरा करा देंगे। पढ़ने का क्या तरीका होना चाहिए बुक के, आपका बुक कौन सा है सर, लेना पड़ेगा आपको बुक, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, that is M N Arora, और दूसरा कोई भी नहीं। और जो मैं क्लास में क्वेश्चन डाल भी रहा हूं ना यूट्यूब पे, वो एम एन अरोड़ा बुक का ही है। आप बुक बाय कर लीजिए, मार्केट से मिल जाएगा, और बुक के क्वेश्चंस रख के पढ़िएगा तो बहुत आसानी रहेगी आपको पढ़ने में और आपको समझ में भी अच्छे से आएगा, ठीक है ना। एम एन अरोड़ा, और जितने भी क्वेश्चंस मैंने कराए, लगभग जितने इलस्ट्रेशन है सारे एम एन अरोड़ा बुक के ही मैंने कवर किए हैं, प्लस टेन ईयर के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी थे सेक्शन वाइज वो कंप्लीट करे हुए हैं। अभी टाइम आपके पास 45 डेज है, तो इसके अकॉर्डिंगली हमने क्या करा है कि जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, यूट्यूब पे डेली वीडियो आ रहा है, जो बच्चे चाहते हैं कि सर जल्दी जल्दी इन हमें टाइम खत्म करना है, तो फास्ट ट्रैक बैच जो लॉन्च किया हुआ है वो चल ही रहा है। कल दशहरा है, कल लास्ट रहेगा इस बैच का, कल से ये वाला बैच जो होगा वो क्लोज्ड हो जाएगा, ठीक है ना। ये बैच क्लोज हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी इसके अंदर स्टूडेंट एनरोल हो चुके हैं। फिर आपका नॉर्मल बैच जो चलता था रिकॉर्डिंग वाला वो वही रहेगा आपका, ठीक है। डिस्काउंट प्राइस के साथ इस बैच को निकाला था तो वही बैच रहने वाला है। तो जिस बच्चे को अगर कोर्स लेना हो तो वो जाके ले सकते हैं, और जो बच्चे यूट्यूब पे पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं, रेगुलर वीडियो आएंगे आपकी। लेकिन बस एक यही फर्क रहेगा, यूट्यूब पे थोड़ा सा डाउट का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है लेने में कि किस बच्चे का क्या, क्योंकि वहाँ फोन नंबर तो है नहीं और हर एक बच्चा अपना फोन नंबर भी शेयर नहीं कर सकता कि मेरा ये नंबर है कि प्लीज मुझे इस पर रिप्लाई कर दो, तो एक वहां ये इशू रहता है। लेकिन एप्लीकेशन पे ये इशू हमारी खत्म हो जाती है। दूसरी चीज, एप्लीकेशन पे सारा आपको कंटेंट सीक्वेंस से मिल जाएगा, और यूट्यूब पे आपको एक सबसे बड़ी दिक्कत होगा कि आपका माइंड डिस्ट्रैक्शन होता है। तो मेरा मानना है 200-300 रुपए दे के अगर माइंड डिस्ट्रैक्शन, अगर आपको कोई भी बीमारी हो जाती है तो उस बीमारी से बचने के लिए हम क्या करते हैं, डॉक्टर को 200 रुपए क्या 500 रुपए फीस होती है जनरली अब तो, तो 500 रुपए फीस देते हैं ना उस बीमारी को ठीक करने के लिए। तो मोबाइल फोन में यूट्यूब, इंस्टाग्राम एक बीमारी है। इस बीमारी से बचने के लिए अगर आप एप्लीकेशन पे अपने आप को शिफ्ट कर लेते हैं तो ये बीमारी दूर हो जाएगी। और एक सभी बच्चों से मैं कहना चाहूंगा, अगर आपने एप्लीकेशन पे कोर्स खरीदा है तो प्लीज अपने फोन से फेसबुक तो वैसे जनरली नहीं चलाते, इंस्टाग्राम और यूट्यूब को अनइंस्टॉल कर दें। आपका लाइफ बहुत अच्छा हो जाएगा, आपके लाइफ में प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी, आपका पढ़ने का इच्छा करने लगेगा, सारी चीजों से आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आने लगेगा। एक बार एक हफ्ते सिर्फ ये करके देखिए, सिर्फ वन।
वन वीक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। होपफुली आपको बातें समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसकी वीडियो डेली आने लग गई होगी, होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आपने कर ही रखा है। तो नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से मिलते हैं। Thank you so much.